Ayodhya विवाद को लेकर आध्यात्मिक गुरु Shri Shri Ravi shankar मध्यस्थता की कोशिशें कर रहे हैं और उनकी इस कवायद को लेकर Baba Ramdev ने कहा है कि उन्हें उम्मीद है कि सभी पक्ष इस बात को मान लेंगे कि Ayodhya भगवान राम की ही भूमि है।
Ram Mandir प्रारंभ से ही कोई राजनीतिक मुद्दा नहीं रहा है। ये हमारी राष्ट्रीय अस्मिता का मुद्दा रहा है और इसमें सभी मजहब के लोगों को ये ऐतिहासिक तथ्य स्वीकार करना ही चाहिए कि Ayodhya ये राम की भूमि है और राम हमारे राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। ऐसे में चाहे सिया समुदाय के लोग हों या सुन्नी समुदाय के लोग, जो भूमि राम की जन्मभूमि है उसमें राम का मंदिर हो, राम की स्मारक हो, राम की स्मृति में उनके जो आदर्श हैं, मर्यादा है, उनका जो चरित्र है, वो वहाँ से पूरी दुनिया के लोग सीखें, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती।
तो Baba Ramdev को आपने सुना, जिन्होंने कहा कि ये कोई राजनीति का मुद्दा नहीं है, उन्हें उम्मीद है कि सभी पक्ष इस बात को मान लेंगे कि Ayodhya भगवान राम की ही भूमि है।
ये है ABP News आपको रखे आगे।